Hello everyone and welcome again to this channel. आप लोग कैसे हो मुझे ये कमेंट्स में लिख के बता देना। और आज चलिए शुरू करते हैं हमारा प्यारा सा topic acid bases and salt, और इसको हम लोग ख़त्म करेंगे वन शॉट रिवीजन में, ठीक है। ये हमारा है वन शॉट सीरीज़ जिसमें हम लोग आपको टर्म वन के जो भी चैप्टर्स आ रहे हैं हम उनकी जो है क्या करें तैयारी करवा रहे हैं ताकि आप लोग जो है अच्छा स्कोर कर सको, ठीक है। सो ये जो है हम लोग वन शॉट में एकदम अच्छी ACIDS BASES AND SALTS के साथ, एकदम डिटेल्ड ACIDS BASES AND SALTS के साथ ख़त्म कर लेंगे। इससे पहले आप लोग को काफ़ी सारे चैप्टर्स की वीडियो मिल चुकी है, उसे जाके देखो, IT की हो या फिर साइंस से लेकर के एसएसटी की वीडियो आपके लिए अवेलेबल हो रही है सारी की सारी, ठीक है। तो चलिए आज ज़्यादा मैं टाइम आपका वेस्ट नहीं करना चाहूँगा, बस इतना कहूँगा कि आप चैनल पे न्यू हो तो please do like, subscribe and share our channel with your friend and family ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ACIDS BASES AND SALTS, ठीक है। तो चलो, तो सबसे पहले अगर हम ACIDS BASES AND SALTS की बात करें तो क्या होता है ACIDS BASES AND SALTS, है ना। तो ये अब हमको जानना पड़ेगा, तो इसकी चलिए डिटेल ACIDS शुरू करते हैं। तो एसिड्स क्या होते हैं? Acids are sour in taste. Acids वो सब्सटेंस होते हैं जो कि कैसे होते हैं, सॉर इन टेस्ट, यानी कि खट्टे होते हैं। और क्या करते हैं, turn blue litmus to red, और ये जो ब्लू लिटमस पेपर होता है उसको रेड में चेंज कर देता है। और क्या करता है, dissolve in water and release H plus ions. और ये क्या करता है, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि क्या कॉमन होता है बिटवीन एसिड एंड बेस। तो आप बोलोगे कि H plus ion and O H minus ions, तो वो आगे जाके पढ़ेंगे। यहाँ पे आता है हमारा अर्हीनियस कॉन्सेप्ट। अब क्या होता है ये Arrhenius concept? So Arrhenius concept के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जब भी बेसिस को हम लोग क्या कर, या एसिड या बेसिस को हम लोग क्या करते हैं, जब अगर एसिड को हम लोग क्या करेंगे पानी में डालेंगे तो वो एच प्लस आयंस को रिलीज करेंगे। ये हमें किसने बताया था? अर्हीनियस ने बताया था, ठीक है। अर्हीनियस कंसेप्ट करके आपके पास दिया हुआ है बुक में, ठीक है। तो ये बोला हमने अर्हीनियस ने कि जो, जो क्या करेंगे एसिड्स, अ, क्या करेंगे हाइड्रोजन रिलीज करेंगे वो होंगे एसिड्स, और जो कि, अ, हाइड्रोक्साइड आयंस रिलीज करेंगे वाटर में वो होंगे बेसिस। तो देखो जैसे कि उन्होंने बताया कि vinegar, hydrochloric acid, sulphuric acid, ये सारे जो हैं कुछ एसिड्स हैं, क्योंकि इनमें कॉमन क्या चीज़ें हैं कि एच प्लस आयंस क्या है वो रिलीज कर रहे हैं। ये जब कंबाइन कर जाते हैं ना एच टू ओ मॉलिक्यूल्स के साथ तो ये H three O plus ions का फॉर्मेशन करते हैं। H three O plus ions क्या होता है, इसको हम लोग हाइड्रोनियम आयंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइड्रोनियम आयंस बोलते हैं H three O plus ions. ये क्या करता है, वाटर के साथ कंबाइन कर लेता है। कौन कंबाइन करता है? जो कि एसिड से निकला हुआ है हाइड्रोजन, वो क्या करता है वाटर के साथ कंबाइन करके H three O plus ions को कन बना लेता है, ठीक है। H three O plus ions जिसको हम लोग हाइड्रोनियम आयंस, आप नीचे देख भी सकते हो, ठीक है, वो उसको ये बना लेता है। चलिए इतना समझ में आ गया एसिड्स के बारे में। सो ये बेसिक चीज़ें थी कि वो शॉर होते टेस्ट में, ब्लू लिटमस को रेड में चेंज कर देते हैं, डिसॉल्व करते ही वाटर में एच प्लस आयंस रिलीज करते हैं। ये किसने बताया था? अर्हीनियस ने। अर्हीनियस जो थे हमारे एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपना अर्हीनियस कॉन्सेप्ट दिया था। अब प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होंगी एसिड्स की, तो देखो मोस्ट ऑफ द एसिड्स का टेस्ट सावर होगा जैसा मैंने आपको बताया। रिएक्ट विथ मैनी मेटल, वो क्या करेंगे बहुत सारे मेटल के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस देंगे।
Are corrosive appears to eat away material while reacting. ये बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, कोरोसिव होते हैं और ये मेटल्स को भी खा जाते हैं वाइल रिएक्टिंग, है ना। जैसे कि आप लोग अगर रस्ट वगैरह की बात करो, अगर आप एसिड से रिएक्ट करवाते हो तो ये उसको डिस्प्लेसेस करने का काम करता है। बहुत ही ज़्यादा कोरोसिव होते हैं। क्या have a chemical formula that begins with H, है ना। इसका जो फॉर्मूला होता है वो जनरली बिगिंस होता है एच के साथ। ये जनरली जरूरी नहीं है, बट ये आपके पास एक दिया गया कंसेप्ट है, ठीक है। चलो अब जैसे कि अगर हम बात करें एक रिएक्शन की, तो जिंक मेटल के साथ हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड का कर रहे हैं, जैसे Z N plus H C L, तो Z N C L plus H two O आएगा हमारे पास, एच टू सिर्फ, क्यों? क्योंकि ये जो जिंक था उसने हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह खुद ले ली, तो इसको बोलते हैं सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जो कि मैंने आपको चैप्टर वन में पढ़ा रखा है। सो यही बोल रहा है अभी जो है प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड्स में, है ना, कि ये क्या करते हैं, कोरोसिव होते हैं। ये जो जनरली है, अब हम इसको डिफाइन करेंगे और कैटेगराइज करेंगे तो आपको अच्छी तरीके से पता चल जाए। कुछ कॉमन एसिड्स हमारे पास पाए जाते हैं, जैसे एसिटिक एसिड जिसको C H three C double O H chemical name होता है, फिर साइट्रिक एसिड होता है, फॉर्मिक एसिड होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है, नाइट्रिक एसिड होता है। इसमें से मैं आपको बताना चाहूँगा कि साइट्रिक, फॉर्मिक और एसिटिक ये सारी जो एसिड्स हैं ये वीक एसिड्स हैं। ये सारी कैसी है, वीक एसिड्स होते हैं, और ये जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड्स है। ये क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स है, वेयर एज ये जो है ये वीक एसिड्स होते हैं। एसिटिक एसिड जो विनेगर में यूज़ कर लेते हो, साइट्रिक एसिड जो आपके साइट्रस खट्टे फ्रूट वगैरह में होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है आपके स्टोमक में प्रेजेंट होता है, सल्फ्यूरिक एसिड काफ़ी ज़्यादा बैटरीज वगैरह में यूज़ किया जाता है, नाइट्रिक एसिड, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको अच्छे तरीके से पता है, है ना। चलिए आगे चलते हैं, क्यों ये जो है कुछ कॉमन एसिड्स के नेम है जो कि मुझे आपको बताना था और आपको पता चल गया होगा यहाँ से, है ना। तो अब देखो क्लासिफिकेशन ऑफ एसिड, एसिड को कैसे क्लासीफाई किया है हमने, एसिड को क्लासीफाई किया टू टाइप्स में, ऑर्गेनिक या और एक मिनरल या फिर इनऑर्गेनिक। ये जो इनऑर्गेनिक है नीचे वाला, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं मिनरल भी, मिनरल एसिड्स भी हम लोग इसको बोलते हैं, ठीक है, मिनरल एसिड्स भी बोलते हैं। तो अब ये मिनरल एसिड्स, अब पहले देख लेते हैं कि ऑर्गेनिक होता क्या है, फिर हम लोग इनऑर्गेनिक पे आएंगे। तो ऑर्गेनिक क्या होता है ना, ऑर्गेनिक एसिड जो कि प्रेजेंट होते हैं इन प्लांट्स एंड एनिमल्स में, जैसे कि एसिटिक एसिड जो कि आपके विनेगर में पाया जाता है, है ना, फॉर्मिक एसिड जो कि एंट के स्टिंग वगैरह में जो चींटियाँ काट लेती हैं तो हमें पेन होता है, उसमें फॉर्मिक एसिड होता है। सिमिलरली इनऑर्गेनिक एसिड में क्या होता है, acid which are obtain from rock and minerals से, जैसे कि H C L, nitric acid, sulphuric acid, ये सारे जो एसिड्स हैं ये कहाँ से मिलते हैं, या तो रॉक से मिल जाते हैं या तो किसी भी इनऑर्गेनिक सोर्स से या फिर मिनरल्स का यूज़ करके इनको प्रिपेयर किया जाता है। ये लैब में प्रिपेयर किए जाते हैं, इसलिए इनको इनऑर्गेनिक एसिड्स बोलते हैं। हालांकि एच सी एल आपके स्टोमक में पहले से प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी इनऑर्गेनिक एसिड है, H two S O four यानी sulphuric acid, nitric acid, H N O three आपको मैंने अभी पढ़ाया ही था कि एच एन ओ थ्री बोलते हैं इसको, H two S O four बोलते हैं, आपको मैंने ये चैप्टर वन में अच्छी तरीके से बता रखा है, ठीक है। तो ये सारी जो है कॉमन चीज़ें हैं। तो ऑर्गेनिक क्या है, जो कि हमको प्लांट और एनिमल से मिलेगा, और इनऑर्गेनिक जिसका हम यूज़ करके क्या करेंगे, मिनरल्स का यूज़ करके बनाएंगे, तो वो इनऑर्गेनिक एसिड्स हो जाता है।
नेक्स्ट थिंग, अगर आपको इतना बेसिक्स का कंसेप्ट क्लियर है, बेसिस एसिड्स का बेसिक कंसेप्ट, सो इतना ही था आपका एसिड का कंसेप्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होता था, जनरली हमको एक कॉमन चीज़ें दिख रही थी, एच प्लस आयंस रिलीज हो रही थी। ऑर्गेनिक एसिड्स के बारे में हमने देख लिया कि कुछ वीक एसिड्स होती हैं ऑर्गेनिक, जैसे कि जो हमको प्लांट एनिमल से फॉर्मिक एसिड, ठीक, और इनऑर्गेनिक में एच सी एल, नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड, ये सारी एसिड्स आ रही थी, है ना। चलो अब बेसिस की बात करें तो बेसिस क्या होता है, base is a substance that produces hydroxide ions, है ना। बेसिस क्या होते हैं ना, बेसिस वो होते हैं जो कि सब्सटेंस होते हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं हाइड्रोक्साइड आयंस को प्रोड्यूस करने का ये क्या करते हैं, काम करते हैं। When place in the water, ठीक है। जब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये आर्हेनियस कंसेप्ट है, तो जब बेसिस जो है एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि प्रोड्यूस करेगा हाइड्रोक्साइड आयंस को, जबकि उसको वाटर में रखा जाएगा तो वो क्या करेगा, हाइड्रोक्साइड आयंस को कर, को क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा। जब बेसिस को जो है ionic compounds are dissolve in the water, ion split apart from each other, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, डिसोसिएशन। बेसिस को पानी में डालने के बाद क्या होता है ना, बेसिस को पानी में डालोगे तो वो क्या कर जाता है, डिसोसिएट कर जाता है। जैसे देख सकते हो NaOH मेरे पास एक स्ट्रॉन्ग बेस है जिसको हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। अब इसको क्या क्या पानी में डाल दिया तो ये क्या हुआ, Na plus और OH माइनस में टूट गया है। क्यों? क्योंकि ये डिसोसिएशन प्रोसेस हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ है, डिसोसिएशन प्रोसेस के तहत ये चला गया है, ठीक है। तो व्हेन बेसिस जो है आयोनिक कंपाउंड उसको क्या करता है, वो स्प्लिट हो जाता है ना। तो आपको पता है कि बेसिस के केस में क्या बोला था अरीनियस ने कि OH माइनस यहाँ पे रिलीज होता है, OH माइनस को आयंस जो रिलीज कर देगा वो क्या होगा, बेसिस। और जैसे ही बेसिस जाएगा वाटर में वो डिसोसिएट कर जाएगा अपने आयंस के फॉर्म में, जैसे कि NaCl, जैसे हमने सॉरी NaOH base ले लिया हमने, तो उसको जैसे ही हमने किया तो Na plus हमको दिया और उसने क्या दिया, Cl माइनस आयंस हमको दे दिए। सो ये हमारा बेसिस के अंदर आ गया, ठीक है। ये कॉमन कॉन्सेप्ट था बेस का। प्रॉपर्टीज कुछ कुछ हैं बेसिस की, जैसे कि वो उसका टेस्ट बीटर होता है, फील स्लिपरी होता है, कोरोसिव ये भी होते हैं, ठीक है, ये भी मेट, मेटल वगैरह को खा जाते हैं। हैव अ केमिकल फार्मूला जिसका जनरली ओ एच से एंड होता है और एसिड का एच से स्टार्ट होता है, ठीक है, इसका ओ एच से जनरली ये एंड होता है। ये कॉमन चीज़ें हैं इस केस में, ठीक है। चलो नेक्स्ट थिंग, कॉमन बेस अब क्या होता है, तो कॉमन बेस जैसे कि अमोनिया एन एच क्या थ्री, सो इसका क्लीन फर्टिलाइजेशन क्लीनर्स में, फर्टिलाइजर्स में जनरली यूज़ किया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का सोप बनाने में, ड्रेन क्लीनर्स वगैरह में क्या किया जाता है, इसका यूज़ किया जाता है, वॉशिंग पाउडर बनाने में, ठीक है, इसका मैंने आपको पता ही रखा है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है कि ingredient found in the antacid है ना, एम जी ओ एच इसको बोलते हैं। ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हमारा एम जी ओ एच जो है वो एंटासिड्स में ये यूज़ होता है, ठीक है, जनरली एंटासिड्स में ये हमको देखने को मिल जाता है। तो ये हमारे कुछ कॉमन बेसिस थे, जैसे अमोनिया एन एच थ्री था, ठीक है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड था, that is N A O H, ये सारी जो हमारे कॉमन बेसिस हैं, ठीक है। चलो इतना क्लियर हो गया ना, तो आपके लिए अब समझना आगे की चीज़ें और भी ज़्यादा ईजी हो गई कि हमको कॉमन पता चल गया एसिड्स और बेसेस के बीच में। अब एसिड्स और बेसेस तो हमको पता चल गया, बट हम लोग सभी चीज़ों को टेस्ट वगैरह करके नहीं बता सकते, तो हमें ज़रूरत पड़ी इंडिकेटर्स की। अब देखते हैं भैया इंडिकेटर्स होता क्या है। तो इंडिकेटर्स क्या है, indicators are use to determine if a substance is acidic और बेसिक। ये वैसे सब्सटेंस को देखने के लिए होता है कि एक सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है, उसके लिए इंडिकेटर्स का यूज करते हैं। And indicated changes the specific colour when in the presence of acid और बेस।
ठीक है, इतना समझ में आ गया ना। देखो क्या है होता है ना इंडिकेटर्स, उसका यूज करके हम लोग क्या करते हैं, डिटरमाइन करते हैं कि एक सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। ये अपना कलर चेंज कर लेगा, स्पेसिफिक अगर एसिड में हुआ तो कुछ और कलर, बेस में हुआ तो कुछ और कलर ये अपना दे देगा। सो, हमारे पास कुछ दो टाइप्स के इंडिकेटर्स आ जाते हैं, एक नेचुरल और एक सिंथेटिक इंडिकेटर्स भी आते हैं। तो नेचुरल में जो है सबसे पहले होता है लीचेन। लीचेन से बनता है हमारा लिटमस पेपर, और लिटमस पेपर क्या करता है, दो कलर में होता है, एक ब्लू में अवेलेबल होता है, एक रेड में अवेलेबल होता है। आप देखो ये किससे बनता है, ये हमको बनता है that is lichen से, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, जो कि क्रसी में क्रस्टी रॉक्स में मिल जाता है आपको, वहीं पे ये ग्रो करता है, ठीक है। सो ये ब्लू लिटमस को रेड कर देगा तो आप समझ लेना एसिड है, और रेड लिटमस को ब्लू कर दिया तो समझ लेना आप बेस है, ठीक है। ये दो कलर में अवेलेबल होता है, ब्लू और रेड। अगर ब्लू को कोई सब्सटेंस कर दे रेड तो वो हो जाएगा एसिड, ठीक है। ब्लू को अगर रेड कर दे तो वो हो जाएगा एसिड, और रेड को कर दे ब्लू तो वो हो जाएगा बेस। नीचे एक क्वेश्चन आपसे पूछा है कि why you do you think it's important to test an unknown substance with both types of litmus paper, क्योंकि हमको नहीं पता है कि वेदर अ सब्सटेंस क्या है, एसिडिक है या बेसिक है, तो हमको दोनों से टेस्ट करना पड़ेगा। अगर उनमें हमको कलर चेंजेस दिख जाता है तो हम लोग मान लेंगे कि वो सब्सटेंस वो वो चीज़ें हैं। जैसे कि अगर ब्लू से रेड हो गया तो हम मान लेंगे वो एसिड है, और अगर रेड को उसने ब्लू कर दिया तो वो मान लेंगे बेस है। तो इसीलिए हम लोग दोनों का यूज़ करते हैं। But in the case of अगर कहीं वहाँ पर कुछ भी ना चेंजेस हो तो वो क्या हो जाता है, वो न्यूट्रल हो जाता है, जैसे कि वाटर वगैरह, वो क्या हो जाता है, वो सारी चीज़ें जो है क्या है, न्यूट्रल चीज़ें है ना, वो सारी चीज़ें न्यूट्रल्स है। अब देख लो टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स हमारे पास कितने टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स है, तो इंडिकेटर्स भी हमारे पास दो टाइप्स के हैं ना, देख लो डिफरेंट डिफरेंट कलर देते हैं एसिडिक और बेसिक मीडियम में। तो जैसे कि natural indicators, तो natural indicator like litmus paper, red cabbage, ये सारी ये सारी क्या होते हैं नेचुरल इंडिकेटर्स, जैसे कि आपका जो हो गया लिटमस पेपर, रेड कैबेज, ये सारी चीज़ें। अब बात कर लेते हैं सिंथेटिक इंडिकेटर्स की, जो कि मैन मेड। यस, तो क्या डिस्कस कर रहे थे हम लोग सिंथेटिक इंडिकेटर्स की। तो सिंथेटिक इंडिकेटर्स क्या होते हैं, जैसे कि आ, हम लोग क्या करते हैं उसको लेबोरेटरीज में बनाते हैं, वो नेचुरली ऑकरिंग नहीं होते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें फेनोप्थलीन की, मिथाइल ऑरेंज की, ये सारी चीज़ें जो है वो नेचुरली नहीं आता है, इसको हम लोग बनाते हैं। और ये भी जो अलग अलग कलर दे देता है, जैसे फेनोप्थलीन बेसिस में जाकर के पिंक हो जाता है, मिथाइल ऑरेंज बेसिस में कलर चेंज नहीं करता है, बल्कि एसिड में कलर चेंज कर लेता है, रेड में चेंज होता है, ठीक है। तो इंडिकेटर्स जो है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर भी देते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, ऑल्फैक्टिव इंडिकेटर, यानी कि सुगंध या फिर दुर्गंध की यहाँ पे बात की जा रही है। ये जनरली क्या कहलाते हैं, ऑल्फैक्टिव इंडिकेटर। जैसे ऑनियन हो गया, क्लोव ऑयल हो गया, ये सारी चीज़ें क्या होती है, इंडिकेटर्स हो जाती है ऑल्फैक्टरी वाली, ठीक है। तो ये सारी वेनिला हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, जो कि अपना स्मेल चेंज करके आपको देते हैं, है ना, स्मेल चेंज हो जाता है यहाँ पे। और फेनोप्थलीन वगैरह ये कलर चेंज करने का काम करता है, लिटमस और रेड कैबेज वगैरह ये सारी, ठीक है। आपको अगर इसका नोट्स चाहिए तो आप प्लीज़ मेरे को बता देना और आप कमेंट्स में लिख दो ताकि मैं आपको इसका नोट्स अवेलेबल करवा दूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट थिंग देखते हैं।
Reaction of metals with acids and bases. अब देखते हैं कि मेटल्स का अगर रिएक्शन करवाएं एसिड और बेस के साथ तो क्या हमको मिलता है। तो जिंक, अब यहाँ पे याद रखिएगा रिएक्टिविटी सीरीज़ को, ठीक है, जो कि मैंने आपको मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में पढ़ाया है। तो रिएक्टिविटी सीरीज़ में को अगर याद है आपको तो रिएक्टिविटी सीरीज़ क्या बोलता है कि जो सबसे ज़्यादा पावरफुल एटम जो मेटल्स है, जैसे पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ये सारे जो लेस रिएक्टिव मेटल्स जैसे कि लेड हो गया, इन सारी चीज़ों को ये क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। इससे आपको रिएक्टिविटी सीरीज से पता चल जाएगा। तो यहाँ भी सेम कंडीशन है कि मेटल्स का अगर रिएक्शन करवाते हैं एसिड्स के साथ तो क्या होता है। तो जैसे कि मैंने जिंक लिया प्लस हमने कर दिया H two S O four, H two S O four कर दिया ना, यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड। सो ये हमारे पास क्या फॉर्म कर देगा, जैसे Z N S O four plus H two gas को क्या कर देगा, ये रिलीज कर देगा, एच टू गैस को ये यहाँ पे रिलीज कर देगा। सेम यही लिखा हुआ है ना कि जेड एन जो सॉलिड था उसको हमने H two S O four aqueous solution के साथ डाला, तो उसने क्या किया, Z N S O four plus H two gas को रिलीज कर दिया, जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया, क्योंकि जिंक जो है ज़्यादा पावरफुल है हाइड्रोजन से और इसको रिप्लेस करके इसने खुद इसकी जगह बना ली। सो Z N S O four क्या है, सॉल्ट है, और ये सॉल्ट जो है वो क्या कर रहा है, सॉल्ट फॉर्म कर रहा है। आपको पता चल गया कि अगर एसिड का हम रिएक्शन करवाते हैं मेटल का एसिड के साथ तो वो क्या फॉर्म करता है, सॉल्ट का। ये जो आपका है, ये जो आपका Z N S O four है, ये क्या है, एक टाइप का सॉल्ट है, ये क्या है आपका सॉल्ट है, और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस तो लिबरेट हो ही रहा है ना। इससे हमको पता चल गया है, रफ आइडिया हमको लग गया है कि अगर हम एसिड को रिएक्ट करवाते हैं मेटल्स के साथ तो हमको सॉल्ट देता है। जैसे zinc plus H C L hydrochloric acid के साथ तो Z N C L two हमको मिला, यानी कि ये भी क्या है आपका एक टाइप का, ये क्या है, सॉल्ट है। सॉल्ट किस फैमिली का है, क्लोराइड फैमिली का, ये एक सॉल्ट है, और एच टू गैस तो रिलीज हो ही रहा है। अब सिमिलर केसेस अब देख लो, वेस्ट बेसिस के साथ अगर रिएक्शन करवाए तो विद बेसिस के साथ अगर रिएक्शन करवाते हैं, जैसे Z N plus N A O H, तो ये क्या बना दिया, N A two Z N O two plus H two gas release कर रहा है। तो इसको बोलते हैं सोडियम जिंकेट, ठीक है, इसको बोलते हैं सोडियम जिंकेट बोलते हैं, और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे इसने सोडियम जिंकेट का क्यों फॉर्मेशन किया है, क्योंकि ये जो एक एक्सेप्शन है, यहाँ पे जिंक जो है सोडियम से ज़्यादा पावरफुल नहीं है, ये इसको रिप्लेस नहीं कर सकता, तो ये यहाँ पे कंबाइन कर जा रहा है और क्या बना रहा है, N A two Z N O two का फॉर्मेशन करके ये क्या बना रहा है, सोडियम जिंकेट का यहाँ पे फॉर्मेशन कर रहा है। सो यहाँ आप देख सकते हो कि दोनों ही केसेस में यह कैसा कर रहा है, सॉल्ट का फॉर्मेशन कर रहा है, चाहे वो बेसेस हो चाहे वो एसिड्स के साथ हो। अगर एसिड या बेस का रिएक्शन करवाएं मेटल कार्बोनेट के साथ या फिर मेटल के बाइकार्बोनेट के साथ, तो आप देख सकते हो। अगर यहाँ पे मेरे पास दिया गया है, क्या दिया गया है देख सकते हो आप, यहाँ पे दो रिएक्शंस दिए गए, चलो एक एक करके देखते हैं। तो N A two O C O three यानी कि सोडियम कार्बोनेट का हमने रिएक्शन करवाई Z N C L sorry H C L के साथ, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो ये हमने H N A C L plus H two O plus C O two दिया हमको। सो हमको ये याद रखना चाहिए कि जब भी हम मेटल या हाइड्रोजन कार्बोनेट या कार्बोनेट के साथ दे तो कॉमन चीज़ें निकलेगी C O two plus of H two O, ये जो है हमेशा कॉमन चीज़ें हैं जो हमेशा लिबरेट होंगी ही होंगी, ठीक है। तो चाहे दूसरा रिएक्शन देख लो जहाँ पे हमने बेकिंग सोडा का रिएक्शन N H C O three का रिएक्शन एच सी एल के साथ करवाया, जो हमको N A C L plus H two O plus C O two यहाँ भी फॉर्म करके दे रहा है। तो यहाँ पे कॉमन क्या हो गया, C O two plus H two O प्लस ये सॉल्ट तो हमेशा ये हम बना ही रहा है, ठीक है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ टेस्ट करिए तो सी ए ओ एच यानी कि लाइम वाटर हमने लिया होल ट्वाइस और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड को पास किया तो ये on insoluble substance calcium carbonate का फॉर्म कर दिया है, जो कि लाइम वाटर को मिल्की में चेंज कर दिया है। फिर सिमिलरली हमने उसमें एच टू ओ और सी ओ टू फिर से मिलाया, सो कैल्शियम बाइकार्बोनेट हमको दे दिया जो कि सॉल्यूबल होता है वाटर में। सो इससे पता चल गया कि कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे इनसॉल्यूबल है, वेयरएज कैल्शियम का हाइड्रोजन कार्बोनेट यहाँ पे क्या है, सॉल्यूबल है इन वाटर, जिसको हमने फिर से बनाया किससे, सॉल्ट लाइम से हमको इसने फॉर्म किया हमने किसको, दैट इज कैल्शियम का बाइकार्बोनेट को हमने सॉल्ट लाइम सी ए ओ एच का होल ट्वाइस के साथ इसको हमने फॉर्म कर लिया। तो इससे आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा आई होप, ठीक है। तो मेटल कार्बोनेट या मेटल बाइकार्बोनेट के साथ अगर रिएक्ट करवाओ तो कॉमन चीजें जो होती है C O two plus of H two O जो है हमेशा कॉमन फॉर्म में हमेशा निकलेगा। अगर टेस्ट भी करना चाहो तो आप टेस्ट कर सकते हो और फिर से आप क्या कर सकते हो, जैसे कैल्शियम बाइकार्बोनेट मैंने बनाया साल्ट लाइम का यूज करके, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का यूज करके, ठीक है। अगर पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो, आप मेरे को मैसेज कर सकते हो कमेंट्स में, या चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। चलिए next thing, reaction of acid with bases, ठीक है। Reaction of acid with bases का क्या हो जाता है, reaction of acid with bases, acid या बेसिस के साथ रिएक्शन करने पे क्या हो जाता है, तो इसको बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। यहाँ पे सोडियम ये क्या फॉर्म करता है हमेशा, सॉल्ट प्लस वाटर का यहाँ पे फॉर्मेशन करेगा, याद रखिएगा हमेशा, ठीक है। जैसे कि NaOH plus HCl, NaCl plus of H2 का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। ये रिएक्शन क्या हो रहा है, एसिड का बेसिस के साथ तो सॉल्ट और प्लस वाटर फॉर्म हो रहा है। NaOH क्या है, एक टाइप का बेस है, और HCl क्या है यहाँ पे, HCl आपका एक एसिड है और ये NaCl salt और H2O water का form. Similarly H two S O four plus N A O H यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड और फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि हमने बेस का लिया, तो फिर N A two S O four और एच टू का फॉर्म कर रहा है, दैट इज आपका क्या हो गया, दैट इज ये सॉल्ट है और ये वाटर है। तो हमेशा देखना हर केसेस में यहाँ सॉल्ट एंड वाटर का यहाँ फॉर्मेशन कर ही रहा है, ठीक है। सॉल्ट एंड वाटर का फॉर्मेशन हर केसेस में ही हो रहा है, ठीक है। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया। आगे देख लो रिएक्शन विथ मेटल का ऑक्साइड विथ एसिड। अगर मेटल ऑक्साइड तो मेटल ऑक्साइड कैसा होता है मैंने आपको बता रखा है चैप्टर किसमें, मेटल नॉन मेटल में, कि बेसिक होता है, और बेसिक होता है अगर ये, तो अब हमको पता है कि ये क्या करेगा, सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन करेगा। तो देख लो सिमिलरली एल्युमिनियम का ऑक्साइड जो कि एम्फोटेरिक होता है, एम्फोटेरिक क्या होता है जाकर के आप मेरे वीडियो में चेक कर सकते हो। हालांकि मैं यह बता देता हूँ कि दोनों एसिड और बेस का रिएक्शन शो करने वाला एम्फोटेरिक होता है, ठीक है। जैसे ही हमने एल्युमिनियम का ऑक्साइड एच सी एल के साथ रिएक्ट करवाया तो ये हमने एल्युमिनियम का सॉल्ट और वाटर हमको मिल गया। सिमिलरली ये जेड एन ओ भी क्या होता है, एक एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, ठीक है। एम्फोटेरिक ज़्यादा जानना है तो आप मेटल नॉन मेटल वाला वीडियो चेक कर सकते हो। अभी के लिए इतना ही जानो कि ये दोनों प्रॉपर्टी शो करेगा बोथ एसिड एंड बेस का, ठीक है। सो ये देखो H two S O four क्या है, H two S O four एक एसिड है और इसके साथ रिएक्ट करके Z N S O four plus H two O यहाँ पे रिलीज कर रहा है। तो देख सकते हो कि यहाँ भी क्या हो रहा है, सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन कर रहा है in the case of the metallic oxide. Metallic oxide के केस में भी क्या कर रहा है, सॉल्ट एंड वाटर का ये फॉर्मेशन कर पा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग देखते हैं reaction of non metal oxide with base. तो नॉन मेटल ऑक्साइड कैसा होता है ये हमको पता है कि नॉन मेटल ऑक्साइड क्या होता है, एसिडिक होता है। तो एसिडिक देख लो तो CO2 plus of CaOH का होल ट्वाइस, ये बेस है, ये एसिडिक है, तो CaCO3 यानी कि एक सॉल्ट कैल्शियम कार्बोनेट और H2O को यहाँ पे क्या कर रहा है, रिलीज कर रहा है। सो सिमिलरली यहाँ भी क्या हो रहा है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड के साथ ये कैसा काम कर रहा है, एसिडिक का बिहेवियर। पीएच, पीएच मैंने आपको क्या होता है अभी चलिए देखते हैं, ठीक है। अभी इंडिकेटर्स जान लिया, रिएक्शंस देख लिए, इतनी सारी चीज़ों का कंसेप्ट अगर क्लियर हो गया तो थम्स अप कर दो। थम्स अप करने के बाद लाइक कर देना, लाइक कर देना मेरी वीडियो को, लाइक करने के बाद सब्सक्राइब कर देना चैनल को और शेयर कर दो इसे। हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आपको इसको शेयर करना तो बनता ही है, ठीक है। आप इसको शेयर कर दो, ठीक है, अपने फ्रेंड्स, ठीक है, इसको अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर करना ना भूले। पीएच, पीएच देखो क्या होता है। पीएच क्या है, पीएच एक ऐसा स्केल है जिसका हेल्प से हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं solution of acid and base, कि कौन सा सॉल्यूशन कितना एसिडिक है या कितना बेसिक है, ये हम पीएच वैल्यू से निकालते हैं। ये जीरो से लेकर के कहाँ तक जाता है, फोर्टीन तक चला, जीरो से लेकर के फोर्टीन तक हमारा पीएच चला जाता है ना, एसिडिक है या बेसिक, ये हमको यहीं से पता चल जाता है। PH is a measure of amount of H plus ion या फिर ओ एच माइनस आयन का, ठीक है। इसको पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन या फिर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन नापने के लिए लाया जाता है, ठीक है। पीएच का मतलब होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, पोटेंशियल का मतलब होता है पावर पोटेंशियल, ठीक है। हाइड्रोजन आयन की कितनी पावर है वो चेक करने के लिए यूज किया जाता है। ज्यादा हाइड्रोजन आयंस हुआ तो उसका पीएच कितना होगा, लोअर हो जाएगा और वो ज्यादा एसिडिक होगा, और कम हो गया तो वो समझ लो बेसिक में वो चला गया, ठीक है। ये याद रखना, अगर ज्यादा हाइड्रोजन आयन तो पीएच कम एसिडिक, और अगर कम है तो वो बेसिक में चला जाएगा, ठीक है। चलो, pH scale can be use to classify the solution acid और बेसिस। चलो इसमें कुछ नहीं है तो आगे चलते हैं। हमारे पास पीएच स्केल में कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि हमारे पास क्या है, pH scale is use to classify the solution as acidic और बेसिक। हमने पढ़ लिया है कि एसिड का जो पीएच जीरो से फोर्टीन तक जाता है। अब देखो जीरो से, अगर जीरो से लेकर के सेवन तक है, ठीक है, जीरो से लेकर के सेवन तक है तो वो क्या हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। अगर वो सेवन से लेकर के फोर्टीन तक है तो कैसा हो जाएगा, वो बेसिक हो जाएगा। यहाँ पे आप खुद से भी देख सकते हो कि वो क्या हो जाएगा, बेसिक में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve fourteen तक आपके पास ये नेचुरल यूनिवर्सल इंडिकेटर इसको बोलते हैं। यहाँ पे अलग अलग कलर शो कर देता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एग वाइट के लिए, मिल्क के लिए, विनेगर के लिए अलग अलग चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं पूरे बेकिंग सोडा के लिए, मिल्क के लिए, ब्लड प्लाज्मा के लिए, सॉफ्ट ड्रिंक्स के लिए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का कितना है पीएच, ये सारा आप इस स्केल पे इजीली देख सकते हो, ठीक है। सो ये है हमारा पीएच स्केल जिसको हम यूनिवर्सल इंडिकेटर बोलते हैं। ये अलग अलग पीएच के अकॉर्डिंग अलग अलग अपना कलर चेंज करते रहता है ना, अलग अलग कलर ये अपना चेंज करते रहता है। स्ट्रेंथ वर्सेस कॉन्सेंट्रेशन, स्ट्रेंथ क्या होता है और कंसंट्रेशन क्या है। व्हेन डिस्क्राइबिंग एसिड और बेस, हम लोग को पता है कि स्ट्रेंथ कंसंट्रेशन का सिर्फ मतलब सेम थिंग नहीं है दोनों का, दोनों का मतलब अलग अलग है। स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है, एबिलिटी ऑफ एसिड या बेस टू डिसोसिएट, कैसा डिसोसिएट हो सकता है एसिड एंड बेस, वो होता है उसका स्ट्रेंथ, ठीक है। पीएच मेजर करते हैं, डिसोसिएशन एबिलिटी आयोनिक कंपाउंड्स की, ये सारी चीजें हम देखते हैं यहाँ पे, तो उसको बोल देते हैं स्ट्रेंथ की वो कैसा डिसोसिएट कर रहा है। अगर कंसंट्रेशन की बात करें तो कितना अमाउंट डिसॉल्व है उस सॉल्यूशन में, उसको क्या बोलते हैं, कंसंट्रेशन, ठीक है, कितना अमाउंट डिजोल्व है उसमें, ठीक है। तो चलो इतना क्लियर हो गया स्ट्रेंथ क्या होता है, कंसंट्रेशन स्ट्रेंथ क्या एबिलिटी की वो डिजोल्व कैसा हो सके और कंसंट्रेशन की कितना अमाउंट में डिजोल्व हुआ है acid and base in the water, ठीक है। स्ट्रॉन्ग और वीक एसिड क्या होता है आपको पता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड जो कि ज़्यादा क्या करेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड जो होंगे वो ज़्यादा क्या होंगे, H प्लस आयंस रिलीज करेंगे, और जो वीक एसिड होंगे वो कम H प्लस आयन रिलीज करेंगे, है ना। H प्लस आयन अगर ज़्यादा रिलीज कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, और अगर H प्लस आयंस अगर कम है तो वो कैसा हो जाएगा, वीक हो जाएगा। सिमिलरली इन द केस अगर O H minus ions, O H minus ions ज़्यादा है तो वो कैसा हो जाएगा, वो हो जाएगा वीक सॉरी स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा। और अगर ओ एच माइनस ही कम है तो वो कैसा हो जाएगा, वीक बेस हो जाएगा, वो कैसा हो जाएगा, वीक बेस हो जाएगा। यही हमारा कंसेप्ट था strong acid and weak acid और वीक बेस का। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास दिया हुआ भी है कि स्ट्रॉन्ग एंड वीक एसिड के एग्जांपल, जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड में हाइड्रोक्लोरिक आ गया, ठीक है, H two S O four आ गया, H N O three nitric acid आ गया। वीक एसिड में देख लो H two C O acetic acid आ गया आपके पास, साइट्रिक एसिड, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हो in the case of the weak acid. Similarly strong और वीक बेसिस में देख सकते हो एन ए ओ एच अल्कलाई जो है, अल्कलाई क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि वो क्या करता है, अल्कलाई जो कि डिसोसिएट हो जाता है वाटर में ईजिली। वीक बेसिस जैसे कि एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड, अमोनियम का हाइड्रोक्साइड, ये सारी जो है इजीली डिसोसिएट नहीं होते हैं और H O H minus ions उतनी अच्छी तरीके से रिलीज नहीं करते हैं, ठीक है, ये अच्छी उतनी अच्छी तरीके से रिलीज नहीं करते हैं ओ एच माइनस आयंस, ठीक है। सो न्यूट्रलाइजेशन आपको पता ही है, न्यूट्रलाइजेशन मुझे ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन मैंने कर दिया है और आपको ये पता भी होना चाहिए कि न्यूट्रलाइजेशन एक केमिकल रिएक्शन है जिसमें एसिड और बेस रिएक्ट करके क्या करते हैं, सॉल्ट एंड वाटर का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो उसमें H प्लस आयंस और O H माइनस आयंस का दोनों का डिसोसिएशन होता है, तो ओवरऑल जो पीएच है वो न्यूट्रल वहाँ पे बन जाता है, क्योंकि वहाँ पे बोथ जो है क्या करता है ना, एसिड और बेस रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। चलो आगे, सॉल्ट्स क्या होते हैं, अभी अब तक हमने जान लिया कि एसिड क्या है, बेसिस क्या है, आप देख लेते हैं सॉल्ट क्या है। तो सॉल्ट क्या होते हैं, सॉल्ट क्या होते हैं, the ions which are left behind after the H plus and O H minus, ठीक है ना। दोनों के जो रिएक्शन से बना है एसिड एंड बेस से, जिसमें H प्लस आयन और ओ एच माइनस दोनों हो, वो क्या होता है, सॉल्ट होता है, ठीक है। सॉल्ट एक ऐसा कंपाउंड है जो कि निगेटिव आयन और पॉजिटिव आयन दोनों के कॉम्बिनेशन से ये क्या होता है, फॉर्म हुआ होता है, जिसमें एसिड प्लस बेस को हमने न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट और वाटर फॉर्मेशन किया था। जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये दोनों को हमने रिएक्ट करके KCl यानी कि पोटेशियम क्लोराइड सॉल्ट और H two O water को रिलीज कर दिया, ठीक है। ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी है और एक टाइप से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, जिसमें क्या हो रहा है, सॉल्ट का फॉर्मेशन कर रहा है, जहाँ पे एसिड और बेस मिलके सॉल्ट बना रहे हैं और वाटर बना रहे हैं। ये जनरली सॉल्ट क्या होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, ठीक है। यहाँ और यहाँ पे एसिडिक और बेसिक भी, बेसिक भी सॉल्ट देखने को मिलता है, वो भी आकर जाकर के डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी जानो कि H प्लस और ओ एच माइनस इसमें दोनों कंसिस्ट होता है और ये न्यूट्रल हो जाते हैं। कुछ केमिकल फॉर्म फार्मूला है आपके पास सॉल्ट के, कुछ केमिकल फॉर्म है जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, कॉस्टिक सोडा बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर यानी कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, सोडियम बाइकार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट को बेकिंग सोडा और वॉशिंग सोडा यानी कि सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट इसको बोलते हैं, जो कि है वॉशिंग सोडा। ये सारे कुछ कॉमन सॉल्ट्स हैं, ठीक है।
चलो आगे प्रिपरेशन देख लेते हैं करके। तो NaOH कैसे प्रिपरेशन करते हैं कास्टिक सोडा को? तो कास्टिक सोडा प्रिपेयर करने के लिए NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड ले आते हैं सी वाटर से, ठीक है। H2O को मिला करके क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, तो वो हमको क्या बनाता है, फिर हम लोग क्या करते हैं उसमें उससे जो है NaOH से Cl minus निकल जाता है और इस प्रोसेस को बोलते हैं क्लोर अल्कलाई प्रोसेस। इसको क्या करते हैं, ब्राइन सॉल्यूशन। ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है, NaCl का जो सॉल्यूशन होता है उसको ब्राइन सॉल्यूशन बोलते हैं। और इसमें क्या होता है ना कि हमने इसको H2O के साथ रिएक्ट करके उसको क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी पास किया और उसे हमको क्या मिल गया, NaOH यानी कि कास्टिक सोडा हमको मिल जाता है इजीली, है ना। इसको बोलते हैं इस प्रोसेस को क्लोर अल्कलाई प्रोसेस, जिसमें सोडियम क्लोराइड को लाया, उसको हाइड्रो इलेक्ट्रोलाइसिस किया उसका और उसे हमने कास्टिक सोडा को प्रिपेयर कर लिया NaCl से, ठीक है। अब देख लो uses of NaOH sodium hydroxide caustic soda का यूज करोगे सॉफ्ट डिटर्जेंट में, पेपर इंडस्ट्री में, लेबोरेटरी एजेंट में, ठीक है। अब क्लोरीन जो निकला NaCl से उसका कैसे यूज करोगे, डिसइंफेक्टेंट, PVC बनाने में जो कि एक पॉलीमर है, CFC, DDT में यूज होता है। हाइड्रोजन का कैसे यूज करोगे, hydrogenation of vegetable oil, fuel के रूप में इसका सब कुछ यूज कर सकते हो आप ईजिली, है ना। तो अब देखो लो, अब हमारे पास जो नेक्स्ट थिंग है जो कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, जिसको आप लोग ब्लीचिंग पाउडर भी बोलते हो, जिसको CaOCl2 बोलते हैं, ठीक है। सो ये कैसे प्रोसेस होता है, तो इसमें हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि स्लैग लाइम को ला करके क्लोरीन के साथ रिएक्ट करवाया और क्लोरीन ने क्या किया, CaOCl2 यानी कि that is calcium oxychloride plus of water का यहाँ पे क्या किया, फॉर्मेशन कर दिया। इसको हम लोग कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो कि केमिकल नेम है इसे भी जानते हैं, बट इसके जो डेली यूज के नेम है उसको हम लोग बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर। आपके घर में भी ये ईजिली यूज करती होगी, ठीक है। सो इसमें क्या हो रहा है, हमने जनरली सल्ट लाइम यानी कि CaOH का, का होल ट्वाइस को लाया और क्लोरीन के साथ रिएक्ट करवा के हमने CaOCl2 plus H2O form कर दिया, जिसमें से CaOCl2 हमारा क्या हो गया, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, जिसको हम लोग ब्लीचिंग पाउडर फिर जाकर के बोलते हैं। यही था इसका प्रिपरेशन, ठीक है। अब यूज क्या होगा ब्लीचिंग पाउडर का, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ब्लीचिंग कॉटन, ये सारी चीज़ों में यूज हो जाएगा। पेपर इंडस्ट्री में पल्प के लिए डिसइंफेक्टेंट के रूप में इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो, इसी के साथ जो है आपका ये चैप्टर पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। एक मिनट, मैंने यहाँ पे कुछ मिस्टेक, यहाँ पे आपका मैंने एक टॉपिक छोड़ दिया है, चलो उसको देख लेते हैं, ठीक है। उस टॉपिक को बोलते हैं दैट इज़, क्या बोलते हैं उस टॉपिक को, उस टॉपिक को हम लोग बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर नहीं बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं हम लोग, दैट इज़ आपका C A S O four dot half H two O. Half H two O बोलने का मतलब क्या होगा यहाँ पे, ये होता है आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। ये इसको बोलते हैं plaster of Paris, plaster of Paris, ठीक है, जो कि डॉक्टर वगैरह यूज करते हैं ना प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये कैसे फॉर्म होता है, आप लोग लाते हो, क्या लाते हो, C A S O four dot two H two O, क्या लाते हो, C A S O four dot two H two O, जो कि जिप्सम बोलते हैं इसको, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, जिप्सम। इसको हम लोग हीट करते हैं कितना, 373 केल्विन पे, और उससे क्या हमारा फॉर्म हो जाता है, that is C A S O four dot half H two O, half H two O form हो गया, यानी कि ये क्या फॉर्म हो गया, दैट इज यही जो हमारा फॉर्मूला होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये हमारा था जिप्सम, और इससे हमने क्या कर दिया, प्लास्टर ऑफ पेरिस को हमने यहाँ पे फॉर्म कर लिया है, जो कि आपको डॉक्टर के रूप में डॉक्टर लोग यूज करते हैं, ठीक है। घर में पेंटिंग घर को बनाने में, सुंदर सुंदर डेकोरेटिव आइटम्स बनाने में इसका यूज़ होता है, क्यों, है ना। चलो तो इसी के साथ ये समझ में आ गया आपको कि ब्लीचिंग पाउडर क्या होते हैं, एसिड क्या है, बेसिस क्या है, सॉल्ट्स क्या है, ये आपका जो प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, जिप्सम क्या है, सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। तो आप एक थम्स अप दे देना इस वीडियो पे। ये वन शॉट रिवीजन था, और भी डिटेल ACIDS BASES AND SALTS के साथ हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी दूसरे चैप्टर के वन शॉट ACIDS BASES AND SALTS के साथ। टिल then आप लोग हमको सपोर्ट करते रहो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि उनको भी इनसे बेनिफिट हो जाए। और हम लोग बोलेंगे फिर से कि हम लोग क्रैक कर देंगे किसको, that is our cbseterm1 को बहुत ही ईजिली, ठीक है। सो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, till then God bless you, ठीक है, बाय।